नमस्कार नैशनल इंडिया न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ फटजाला इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है में घाले की 370 फुट गहरी खदान में फसे 15 मजदूरों को बच्चाने के लिए रविवार को शुरू हुए अभियान से फिलाल कोई खास नतीजा नहीं निकल पाया है क्योंकि भातिय नौसेना और NDRF के गोता खोर खदान की तह तक नहीं पहुँच पाये है जेहां में घाले की 370 फुट गहरी खदान में फसे 15 मजदूरों के जिन्दा होने की उम्मीद धीरे-धीरे धुमील होती नजर आ रही है कई एजेंसियों के इस संयुक्त अभियान की शुरुवात नौसेना के टीम लीडर लेफटिने कमांडर संतोष खेतवाल ने की जो गोता खोर को अंदर भेजने से पहले खुद खदान में पानी की तह तक उत्रे जहां उन्होंने इस्थिती का जयजा लिया वही पूर्वी जैंतिया पर्वितिये जीले के पृस अधिक्षक सिल्वेश्टर नौग टिंगर ने बताया कि भारतिये नौसेना और एंडी आरेफ के 6 गोता खोर खदान के भीतर गए और पानी की तह से 80 फूट उपर की गहराई तक पहुँचे वे दो घंटे तक खनीकों का पता लगाते रहें साथ ही उन्होंने बताया है कि नौसेना के अधिकारियों के मुताबिक सतह से पानी की गहराई खदान के तल तक करीब 1500 फूट के आसपास है वहीं NDRF के सहायक, कमांडेंट संतोष कुमार्ड जो की तलाश और बचाव अभियान में दो दलो की अगवाई कर रहे हैं उनका कहना है कि वह पानी में एक ना उतारने में समक्ष रहें जो गोताखोरों को उनके उपकर्ण रखने में मददगार साबित होगा और गोताखोर सोमवार को एक बार फिर खदान की तहर तक पहुचने के लिए खदान में उतरेंगे वहीं एसपी का कहना है कि गोताखोर रवीवार को कुछ नहीं ढूण पाएं और सोमवार को हुआ मजदूरों की तलाश के लिए उच्च तकनिक वाले उपकर्ण का इस्तिमाल करेंगे कोल इंडिया लिमेटेट का एक समर सिवल पंप रवीवार की रात पहुचा है CIL ने देश के अपने विभिन केंद्रों से कम से कम छे पंप देने का वादा किया है नेशनल इंडिया लिव्स में फिलार आज के लिए बस इतना ही देखते रहें नेशनल इंडिया लिव्स